हेलो एव्रिवान, वेलकम तो बेबी जालरी, बेबी जालरी में आज हम डिस्कस करेंगे एक से तेर साल के बच्चे का फूट चाट और इटिंग हैबिट्स तो पहले हम लोग देख लेंगे कि न्यू मोटर स्किल्स क्या है तो इस एज में एक से तेर साल के बीच में बच्चा खुद से अनसपोर्टेड बैट सकता है, खरे होने के कोशिश करता है और फ़र स्टेप्स लेने लगता है तो ये सारे चीज़े जो है वो एक से तेर साल के बीच में यूजरी बच्चा अटेंड कर लेता है अब यह जरूरी नहीं है कि हर बच्चा चीज़े साथ में करे कोई 13 मंस में वाक करने लगता है तो कोई 16 मंस में वरी करने की बात नहीं है तो इसके बात हम लोग देख ले के पात आप मेरे दिरे सॉल्ट हनी या शुगर आपके बेबी के ड्राइट में इंटर्यूस कर सकते हैं इस एज में आप तीन मील्स और दो स्नैक्स दीजिए और ब्रेस्ट फिडिंग ओन डिमेंड चाहिए डबलो इचो के रिकमेंडेशन के हिसाब से ब्रेस्ट फिडिंग जरूर करते रहें इसके बाद हम लोग देख लेंगे कि इस एज में में चीजे जो हैं वो क्या इंटर्यूस कर सकते हैं हम लोग खाने में या फिर नए चींजेस क्या है खाने में तो फर्स्ट है मटन आप दीरे दीरे इंटर्यूस कर सकते हैं एक वाइट एक योग हमने प एक आप बच्छे को फर कर सकते हैं अप नोटिस कीजिए बच्चे को क्या चीज़ पसंधार यह आप उसमें कर सकते हैं इसकी बाद हम लोग देख लेंगे कि इस एज में वह हम लोग खाने में क्या-क्षांत कर सकते हैं या फिर और परुपशन तो breakfast के options यहाँ पे हैं आपके सामने यह सारी recipes जो है आपको बेबीज कैलरी YouTube चैनल पे मिल जाएंगी तो breakfast में oats खीर, दलिया खीर, conflix बनाना smoothie, oats बनाना smoothie, उपमा, सूजी carrot खीर, पोहा खीर, pink oats, सूजी apple खीर, सत्तो विद बनाना, मकना खीर, चिल्ला, pancakes, vegetable पोहा, conflix mango smoothie, idli, dosa यह सारे breakfast के options हैं इसके अलावा भी अगर आप breakfast में कुछ और खा रहे हैं तो आप बेबी को जरूर ओफर कीजिए, यह सारे सिर्फ suggestions हैं और इनके recipes YouTube चैनल में हैं तो आप आसानी से बना सकते हैं इसके बाद हम लोग देख लेंगे कि mid morning में बच्चे को क्या-क्या offer कर सकते हैं या फिर mid day में कोई भी whole fruit या fruit juice आप offer कीजिए, अगर बच्चा fruit नहीं खा रहा है तो fruit juice देजिए, लेकिन fruit preferable है ड्राइ फ्रूट्स दे सकते हैं या फिर ड्राइ फ्रूट्स बनाना smoothie बना के दे सकते हैं, coconut water या फिर milkshake को इसा भी fruit लेके milkshake बना के बेबी को offer कर सकते हैं इसके बाद हम लोग लंच के options देख लेंगे, अगेन लंच में भी अगर आप घर पे कुछ और बना रहे हैं लिस्ट के अलावा तो आप बेबी को ज़रूर offer कीजिए हमारे लिस्ट में जो हमने देखे रखा है, हो सिफ suggestions हैं, recommendations हैं, इनके recipes available हैं तो आप आसानी से बना सकते हैं तो basic जो staple food हैं हमारा rice, dal, veggies, fish, egg, chicken, mutton, vegetable खिचरी दे सकते हैं, डलिया खिचरी दे सकते हैं, oats खिचरी, पिसपास, नमकीन rice, tomato rice, नमकीन पोंगल without kaju, curd rice, coriander rice with curd, बूना खिचरी, beetroot rice with curd, अभी ये सारे options हैं जो आप YouTube channel से ट्राइ कर सकते हैं और देख सकते हैं कि बच्चे को कौन सा पसंद आए और ये भी जरूरी है कि आप different different चीजे बच्चे को offer करें ताकि वो same taste से बोर ना हो जाए इसके बाद हम लोग देख लेंगे evening snacks के बारे में, evening snacks में जो आप suggestions हैं हमारी तरफ से वो हैं इसके बाद हम लोग dinner options भी देख लेंगे कि जिनर में बच्चे को क्या-क्या offer कर सकते हैं हम लोग तो डिनर में भी जैसे रेगुलर हम लोग खाते हैं घर पे राइस ताल बॉल्ट पोटेटो राइस ताल एग खिचरी दलिया का ओच्स का या फिर चावल का होममेड सहरी लायक अगेन अगर आप ट्राविल कर रहें तो चपाति सोख्चीन में चपाती विच्टाल जोया है वो देख सकते हैं दीले दीले बच्चा खाने लगता है तो पूरा चपाती दे सकते हैं आपपर चपाती विच्ची इसके बात हम लोग देख लेंगे बहु को जो है एराउंड 7 850 से 900 ml तक including all fluids तो अगर आप बच्चे को सूप आफर कर रहे हैं या फिर जूस आफर कर रहे हैं वह सब मिलाके 850 ml होना है टेली मिलक इंटेक 400 ml इंक्लूदिंग और डेरी प्रॉडक्स अगर पनीर चीज यह सब दे रहे हैं तो वह सब मिलाके 400 ml जिल से जादा मिल्क या डेरी प्रॉडक्स नहीं देना है इस बच्चे को अपने आप खाने देना बहुत इंपॉर्टिंट है इससे हमका ग्रैस्पिंग पावर आता है खाने के तरफ इंट्रेस्ट आता है तो सेल्फ फीडिंग आप इंक्रेज कीजिए अगर बच्चा करना चाहता है तो और इससे जो हैं वह हैंड माउट कॉडिनेशन भी सीखते हैं कुछ डूज और डोंस हैं जो हम आपको बता देंगे तो डूज में जो हैं सेल्फ फीडिंग आप इंक्रेज कीजिए बच्चे को फूट पोर्शन डिसाइड करने दीजिए बच्चे को कितना खाना है उतना ही खाने दीजिए पॉटल्स विन ओफ कर दीजिए इस एज में फोर्स फीड मत कीजिए ख हमारे एफपी और इंस्टा पेज पे भी जरूर फीडबैक दीजिए कि आपको हमारा वीडियो कैसा लग रहा है डिस्क्रिप्शन में आपको इंस्टाग्राम और एफपी का पीज का निंक मिल जाएगा थैंक्यू सो मच